हेलो, मैं डिस्कस करने जा रही हूँ haloalkanes and haloarenes में उसके आगे का जो पार्ट है वो आज हम डिस्कस करेंगे। हमने जो एक्सरसाइज कर ली थी वो कर ली थी 10.16 नंबर तक। आज हम करने जा रहे हैं इसका एक्सरसाइज का 10.17। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो क्वेश्चन है बोर्ड पर, वो क्वेश्चन दिया हुआ है कि जो ये दिया हुआ है C six H five C H two C L and ये वाला जो है, ठीक है, इन दोनों में क्या है, कौन ज़्यादा इजीली हाइड्रोलाइज हो जाएगा। तो पहले हम देख सकते हैं कि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल दिए हुए हैं। पहला मॉलिक्यूल है यानी कि C six H five C H two C L और दूसरा मॉलिक्यूल है C six H five C H C L C six H five. अब कौन इजीली हाइड्रोलाइज हो जाएगा in the by aqueous K O H. तो एक्वस के ओ एच दिया हुआ है, इसका मतलब सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है न्यूक्लियोफिलिक। ओके, तो यहाँ पर क्या होगा कि Cl बाहर निकलेगा तो कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन होगी। एक्वस यानी कि वाटर होगा, हाइड्रोलाइसिस की बात हो रही है यानी कि वाटर होगा वहां पर। तो यहाँ पर अगर ये Cl निकलता है इसमें तो किसकी फॉर्मेशन होगी, कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन होगी, बेंजाइलिक कार्बोकेटायन हो गया। और यहाँ पर अगर Cl निकलता है तो यहाँ पर इस जगह पर कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन हो जाएगी। तो यहाँ पर जो कार्बोकेटायन है वो वन डिग्री कार्बोकेटायन है, ठीक है, और यहाँ पर जो कार्बोकेटायन है वो टू डिग्री कार्बोकेटायन है। टू डिग्री यानी इस कार्बन के इधर और इधर दोनों तरफ दो कार्बन हैं। वन डिग्री यानी कि कार्बन के इधर एक केवल एक ही कार्बन से अटैच्ड है। तो टू डिग्री कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन हो रही है इसमें, ऊपर से यहाँ पर भी फिनाइल रिंग है और यहाँ पर भी फिनाइल रिंग है, तो रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन भी आ जाएगा, यानी कार्बोकेटायन किससे स्टेबल हो जाएगा, रेजोनेंस से। यहाँ पर देखा जाए तो एक ही फिनाइल रिंग है तो यहाँ पर सिंगल रेजोनेंस हो रहा है, यानी कि यहाँ पर केवल एक ही फिनाइल रिंग से कार्बोकेटायन स्टेबल हो रहा है और यहाँ पर दो रिंग जो है कार्बोकेटायन को स्टेबलाइज कर रही हैं। तो जो कार्बोकेटायन है वो कौन सा ज्यादा स्टेबल है, ये वाला कार्बोकेटायन ज्यादा स्टेबल है, यानी एस एन वन रिएक्शन हो रही होगी ये, जिसमें स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन मैटर करती है। तो ये वाला कार्बोकेटायन क्या है, मोर स्टेबल कार्बोकेटायन है, उसकी वजह से क्या होगा, जो सबसे इजीली हाइड्रोलाइज होगा वो हाइड्रोलाइज होगा ये वाला मॉलिक्यूल, यानी ये सेकंड वाला जो है वो इजीली हाइड्रोलाइज होगा क्योंकि यहाँ पर टू डिग्री कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन हो रही है। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमें बताना है कि जो ये पैराडाइक्लोरोबेंजीन है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो ज़्यादा होता है ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन से और मेटाडाइक्लोरोबेंजीन से। तो ऐसा क्यों होता है कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है, यानी कि मेल्टिंग पॉइंट वो ज़्यादा होता है इन दोनों से? तो एक रीज़न है इसका कि ये जो पैराडाइक्लोरोबेंजीन है वो क्या है, मोर सिमेट्रिकल है, यानी कि सिमेट्रिकल है। एक तो ये यहाँ पर Cl है, यहाँ पर Cl है, सिमेट्री पास करोगे तो पास हो जाएगी। ओके, तो एक तो ये मोर सिमेट्रिकल हो गया। अब मोर सिमेट्रिकल होने की वजह से जो क्या है, ये इजीली फिट हो जाएगा क्रिस्टल लैटिस में, यानी कि यानी कि it get easily fixed, easily fixed into crystal lattice. तो जब ये उसमें इजीली फिट हो जाएगा तो आराम से टूटेगा नहीं, आराम से टूटेगा नहीं तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, तो इस वजह से क्या होता है, जो पैराडाइक्लोरोबेंजीन है उसका मेल्टिंग पॉइंट किससे ज़्यादा होता है, ortho and para dichloro, sorry ortho and meta dichlorobenzene से। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 10.19, इसमें हमें बताना है कन्वर्जन करना है। कन्वर्जन किसका करना है, यहाँ पर फर्स्ट पार्ट है प्रोपीन को हमें प्रोपेन वन ऑल में कन्वर्ट करना है। तो प्रोपीन यानी कि जब एल्कीन को किसमें कन्वर्ट करना होता है, अल्कोहल में, तो हम क्या करते हैं, पहले जो प्रोपीन की रिएक्शन किससे करा देंगे यहाँ पर, एक तो डायरेक्टली क्या कर देते हैं, हाइड्रोलाइसिस भी कर देते हैं एच प्लस की प्रेजेंस में, लेकिन वो कब करते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, हाइड्रोलाइसिस नहीं करनी है। यहाँ पर क्या है, प्रोपीन से, यानी कि प्रोपीन पहले हम इसका स्ट्रक्चर बना लेंगे इस तरह से, C H two C H C H three, ये है प्रोपीन। और इससे हमें क्या बनाना है, अब यहाँ पर वन ऑल बनाना है। तो वन ऑल के लिए यानी कि सी एच थ्री, यहाँ पर जो ओ एच लगा हुआ होगा, ओ एच लगा हुआ होगा यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पर, ठीक है। तो वो करने के लिए यानी कि जो ओ एच आना चाहिए वो यहाँ नहीं आना चाहिए, इस वाली पोजीशन पर आना चाहिए, लेस सब्सटीट्यूटेड साइड पर आना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसकी पहले रिएक्शन करा देंगे। अगर हम एच बी आर के साथ में करा दें in the presence of peroxide, तो परऑक्साइड इफेक्ट लग जाएगा। तो परऑक्साइड इफेक्ट लगने की वजह से अब बी आर जो आएगा वो यहाँ पर आएगा, यानी यहाँ पर आ गया सी एच टू, यहाँ पर आ गया बी आर, ठीक है, और यहाँ पर आ गया आपका सी एच टू और यहाँ पर आ गया C H three. अब हमने बी आर यहाँ क्यों लगाया है? क्योंकि हमें सब्सटीट्यूशन क्योंकि इसी पोजीशन पर कराना है, यानी जो OH ऐड होगा यानी एडिशन इसी पोजीशन पर होना चाहिए। उसके लिए पहले हम इसका बी आर का एडिशन कराएँगे यहाँ पर, ये हमने करा दिया एडिशन, ठीक है। और वो किसकी प्रेजेंस में हो सकता है? परऑक्साइड की प्रेजेंस में, इस वाली पोजीशन पर। अगर हम परऑक्साइड नहीं लेते तो यहाँ पर बी आर लगता, ठीक है। तो हमने ये करा दिया इसका एंटी मार्कोवनिकॉव एडिशन भी बोलते हैं इसको, यानी एंटी मार्कोवनिकॉव कॉव्स एडिशन। ओके, अब क्या करेंगे, अब हम इसका सब्स्टिट्यूशन करा देंगे। सब्स्टिट्यूशन किसकी प्रेजेंस में कराएँगे? एक्वस KOH ले लेते हैं, यहाँ पर OH minus as a nucleophile use होगा, अटैक कर देगा और कहाँ पर लग जाएगा? Br की जगह पर आकर लग जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बन गया? प्रोडक्ट बन गया, क्या बन गया? प्रोपेन वन ऑल। ये क्या हो गया? प्रोपेन वन ऑल। मुझे दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, इसका नाम ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें इथेनॉल से क्या बनाना है? ब्यूट वन आइन बनाना है। तो इथेनॉल क्या हो गया? ये हो गया हमारे पास में C H three C H two O H, ये हो गया इथेनॉल। और इससे हमें क्या बनाना है? ब्यूट वन आइन बनाना है, यानी वन आइन सी एच टू, ये हो गया सी और आइन है तो यहाँ पर होगा ये और ये हो गया ये, तो ये हो गया one two three four but one yne. अब हम इसकी रिएक्शन ऐसे किससे कराएँ कि हमें क्या मिल जाए? ब्यूट वन आइन। तो पहले हमें OH की जगह पर क्या लाना होगा? OH की जगह पर हमें लाना होगा हेलोजन। उसके लिए क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन SOCl2 के साथ करा दीजिए। SOCl2 के साथ कराएँगे तो ये बन जाएगा एल्काइल क्लोराइड, ठीक है। इसमें क्या निकल जाएगा? H two O, H C L, sorry, reaction में बाहर क्या निकलता है? एक निकलता है SO2 और एक निकलता है HCl, बाहर निकल जाता है गैस की फॉर्म में। तो ये बन गया हमारे पास में एल्काइल क्लोराइड। अब इस एल्काइल क्लोराइड की रिएक्शन हम किससे कराएँ, तो हम इसकी रिएक्शन कराएँगे, ये हमारे पास में था C H triple bond C minus N A plus, इस वाले रिएजेंट के साथ में रिएक्शन कराएँगे तो क्या होगा, ये किसको रिप्लेस कर देगा, इस सी एल को सब्सटीट्यूट कर देगा और प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा हमारे पास में, प्रोडक्ट हमें मिल जाएगा ये C H three C H और यहाँ पर बन गया ये सी एच टू और C triple bond C H, but one yne हमें प्रोडक्ट मिल गया इस रिएक्शन में। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ इस क्वेश्चन के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर वन ब्रोमोप्रोपेन, यानी इससे हमें क्या बनाना है, टू ब्रोमोप्रोपेन। तो वन ब्रोमोप्रोपेन क्या होगा, वन ब्रोमोप्रोपेन होगा, ये बी आर आ गया, ये सी एच टू और ये हो गया सी एच थ्री। इससे हमें क्या बनाना है, टू ब्रोमोप्रोपेन बनाना है, यानी ये हो गया बी आर और ये हो गया सी एच थ्री। अब ये कैसे बनेगा, यानी अगर हम इसकी रिएक्शन करा दें, यानी इसे पहले हम कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, एल्कीन में। एल्कीन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, जब इसकी रिएक्शन कराते हैं अल्कोहलिक KOH के साथ में। अल्कोहलिक KOH और एक्वस KOH में ध्यान रखना है कि अल्कोहलिक KOH में क्या जाता है, अल्कोहलिक KOH की वजह से क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर C2 यानी कि अल्कोहल है तो C two H five O minus, यहाँ पर C two H five O minus as a base react करता है, और जब ये एज अ बेस रिएक्ट करेगा तो ये बीटा पोजीशन से क्या करेगा, ये अल्फा पोजीशन है, ये बीटा पोजीशन है, तो बीटा पोजीशन से प्रोटॉन एक्सेप्ट एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, उसकी वजह से यहाँ पर डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन हो जाती है और ये यहाँ से बाहर निकल जाएगा, यानी माइनस एच बी आर, और क्या बन गया C H two double bond C H और सी एच थ्री। पहले क्या बन गया, प्रोपीन बन गया। अब प्रोपीन को हमें किस में कन्वर्ट करना है, प्रोडक्ट में। प्रोडक्ट है हमारा टू ब्रोमोप्रोपेन, उसके लिए क्या करेंगे, एच बी आर के साथ में अगर हम इसकी रिएक्शन करा दें, मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन करा दें, ठीक है, तो मोर सब्सटीट्यूशन सब्सटीट्यूटेड साइड में क्या आकर लग जाएगा, यहाँ पर बी आर और यहाँ पर हाइड्रोजन, तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, टू ब्रोमोप्रोपेन। I hope इसका आंसर क्लियर होगा कि रिएक्शन कैसे हुई है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोलुइन है और टोलुइन से हमने क्या बनाना है, टोलुइन से हमने बनाना है बेंजाइल अल्कोहल। तो बेंजाइल अल्कोहल कैसे बनेगा, जब टोलुइन की रिएक्शन अगर हम किससे करा दें, अगर हम इसकी रिएक्शन यानी हमें यहाँ पर क्या चाहिए, हेलोजन चाहिए, तो हेलोजन अगर हमें किस पर चाहिए, एल्काइल पोजीशन पर चाहिए, तो हमने रिएक्शन पढ़ी थी कि अगर Cl2 की रिएक्शन कराएं in the presence of sunlight और in the presence of heat, तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर एल्काइल जो पोजीशन है वहां पर लग जाएगा halogen C H two C L, यानी कि अब ये बन गया हमारे पास में बेंजाइल क्लोराइड। और जब बेंजाइल क्लोराइड की रिएक्शन किससे कराते हैं, एक्वस KOH से कराते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगी substitution reaction, nucleophilic substitution reaction. तो यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, बेंजाइल, हमें बेंजाइल अल्कोहल बनाना है ना, फिनोल नहीं बनाना, बेंजाइल अल्कोहल बनाना है, तो सी एच टू ओ एच, तो ये बन गया बेंजाइल अल्कोहल। बेंजाइल अल्कोहल किससे, टोलुइन से।
टोलुइन से। पहले हमने रिएक्शन कराई C L two H new से, क्योंकि यहाँ पर हम ले आएँगे अल्काइल पोजीशन पर हेलोजन। जब हेलोजन आ गया, अब हम इसको इजीली सब्सटीट्यूट करा सकते हैं। तो यहाँ पर OH जो है Cl को सब्सटीट्यूट कर देगा और बन जाएगा बेंजाइल अल्कोहल। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंजीन से हमें बनाना है फोर ब्रोमो नाइट्रोबेंजीन। तो फोर ब्रोमो नाइट्रोबेंजीन बनाने के लिए सबसे पहले हम इस पर क्या लगा देंगे, हेलोजन लगाएँगे। हेलोजन लगाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले इसकी रिएक्शन हम करा देंगे किससे, बी आर टू, क्योंकि बी आर लगाना है ना, and F E B R three as a catalyst work कर रहा है in the presence of dark. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ब्रोमीन आ जाएगा। अब हम इस हेलो एरीन का करा देंगे नाइट्रेशन, यानी H N O three in the presence of H two S O four concentrated. तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पैरा पोजीशन पर आ जाएगा नाइट्रो एन ओ टू। तो ये हो गया नाइट्रेशन हेलो एरीन का, या फिर बोल सकते हो ब्रोमो बेंजीन का नाइट्रेशन कराएँगे तो ये मिल जाएगा हम हमारे पास में फोर ब्रोमो नाइट्रो बेंजीन। अब देखते हैं हमें बनाना है बेंजाइल अल्कोहल से टू फिनाइल इथेनोइक एसिड। तो इसके लिए क्या करेंगे, जब बेंजोइल अल्कोहल यानी यहाँ पर लगा हुआ है ओ एच और यहाँ पर क्या आ गया सी ओ ओ एच, तो ये लाने के लिए हम सबसे पहले इसकी रिएक्शन करा देते हैं। हमें किसी तरह से यहाँ पर क्या लाना है, हेलोजन लाना है। तो हेलोजन लाने के लिए हम इसकी रिएक्शन कराएँगे। क्या ले लेते हैं हम यहाँ पर, मान लो हम यहाँ पर ले लेते हैं P O C L three ले लें, आ, चलो इसको ले लेते हैं पी ओ सी एल, क्या ले रहा हूँ, P C L five. Okay, P C L five लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा C L, C H two C L, और रिएक्शन में क्या निकल जाएगा यहाँ पर P O C L three और माइनस एक एच सी एल और निकल जाएगा, थ्री टू फोर फाइव, हाँ ठीक है। तो अब ये हमारे पास में आ गया बेंजाइल क्लोराइड। अब जो बेंजाइल क्लोराइड है इसकी रिएक्शन हम किससे कराएँगे, यहाँ पर कराएँगे हम सब्सटीट्यूशन। मान लो सब्सटीट्यूशन में हम ले रहे हैं यहाँ पर K C N in the presence of aqueous ethanol, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सब्सटीट्यूशन हो जाएगा और सब्सटीट्यूशन में यहाँ पर क्या निकल जाएगा, माइनस के सी एल बाहर निकलेगा और सी एन कहाँ पर आ जाएगा, जो न्यूक्लियोफाइल होगा सी एन माइनस वो सी एल को रिप्लेस कर देगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये बेंजाइल साइनाइड, इस तरह से। अब हमें यहाँ पर क्या लगाना है, सी ओ एच लगाना है। तो हमने रिएक्शन पढ़ी हुई है कि सी एन की जब इस तरह से कंडीशन हो तो यहाँ पर इसका हाइड्रोलाइसिस करा दो, H plus H two हाइड्रोलाइसिस करा दीजिए। हाइड्रोलाइसिस कराएँगे तो सी एन की जगह क्या आ जाएगा? सी ओ ओ एच आ जाएगा, यानी C H two C O O H benzyl, ये बेंजोइक एसिड हो गया, not benzoyl, ठीक है। ये हो गया क्या? बेंजाइल अल्कोहल, ये हो गया benzyl chloride. Okay, I hope यहाँ तक क्लियर होगा। इसका जो आंसर है ये भी क्या हो गया, बेंजाइल साइनाइड हो गया एक तरह से। ओके, वो हो गया आ, क्योंकि ये इसमें काउंट नहीं होगा, ये फिनाइल अलग हो जाएगा, क्योंकि हमारा मेन सब्सटीट्यूएंट क्या है, सी ओ ओ एच है। तो हम नंबरिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से वन टू, ये यहाँ पर क्या है, ये हो गया सब्सटीट्यूएंट, तो ये हो गया अब यहाँ पर फिनाइल, तो इसी वजह से यहाँ पर लिखा हुआ है टू फिनाइल, ठीक है, वन और टू क्योंकि सेकंड पोजीशन पर लगा हुआ है, तो टू फिनाइल इथेनोइक एसिड इसका नाम हो गया। यहाँ पर भी ये जो है इसका नाम डिफरेंट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सी एन कहाँ पर लगा हुआ है, कार्बन से, यानी मेन चेन क्या हो जाएगी हमारी, ये हो जाएगी। खैर I hope इसका आंसर क्लियर होगा। आप बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें बनाना है इथेनॉल से प्रोपेन नाइट्राइल। तो इथेनॉल से प्रोपेन नाइट्राइल बनाने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले यहाँ पर OH है तो इसे अच्छे लिविंग ग्रुप में चेंज करेंगे सब्सटीट्यूशन कराने के लिए। तो इसकी रिएक्शन हम किससे करा दें, यहाँ रेड फॉस्फोरस के साथ में करा सकते हो, B R two and red phosphorus के साथ करा सकते हो, पी सी एल फाइव के साथ करा सकते हो, पी सी एल थ्री के साथ करा सकते हो, ठीक है, H C L in the presence of Z N C L two के साथ करा सकते हो। मान लो हम इसकी रिएक्शन करा रहे हैं पी सी एल फाइव के साथ में, तो यहाँ पर बन गया C H three C H two C L आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से अगर इसको रिप्लेस करना है, इसके अलावा आप इस पी सी एल फाइव से नहीं कराना हो तो B R two red phosphorus की प्रेजेंस में भी करा सकते हो, तो यहाँ पर आ जाएगा बी आर. अब इसकी रिएक्शन किससे कराएँ, अब के सी एन से करा दो, एक्वस इथेनॉल की प्रेजेंस में, ठीक है, माइनस के बी आर बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, सी एन, ये वाला प्रोडक्ट आ जाएगा C H three C H two C H two C N, यानी प्रोपेन नाइट्राइल फॉर्म हो जाएगा। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। ऐसे ही हमें बनाना है एनिलीन से, हमें बनाना है ये वाला प्रोडक्ट। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, एलिनीन, एनिलीन को किस में कन्वर्ट कर लेंगे, बेंजीन डाई एजोनियम सॉल्ट में, जिसमें से इजीली जो है एन टू और सी एल बाहर निकल जाता है, सी एल आ जाता है लगा हुआ, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन पहले हम इसको किस में कन्वर्ट कर लेंगे, डाई एजोनियम सॉल्ट में, बेंजीन के। तो एन ए एन ओ टू हम लेते हैं in the presence of H C L और टेम्परेचर लेते हैं 273 से 278 केल्विन, 278 केल्विन, ठीक है। तो इसमें रिएक्शन में क्या निकल जाएगा बाहर, इसमें निकल जाता है जब इससे कराते हैं तो एन ए सी एल, ये एन ए और ये सी एल बाहर निकल जाएगा, माइनस एच टू ओ, ये दो लेने पड़ेंगे तो H2O बाहर निकल जाएँगे। क्या फॉर्म होगा? बेंजीन डाई एजोनियम सॉल्ट, यानी N2 plus C L minus. तो इसको बोलेंगे बेंजीन डाइएजोनियम एजोनियम सॉल्ट। अब जो बेंजीन डाई एजोनियम सॉल्ट है इसकी रिएक्शन करा देते हैं सी you C L two के साथ में, तो क्या बन जाएगा? क्लोरोबेंजीन फॉर्म हो जाएगा और N2 बाहर निकल जाएगा। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन, नाइन्थ पार्ट जो है इसमें, इसमें है टू क्लोरोब्यूटेन, यानी टू क्लोरोब्यूटेन से हमें क्या बनाना है, थ्री फोर डाई मिथाइल हेक्सेन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है butane, okay, one two three four, और हम क्या बना रहे हैं, डाई मिथाइल हेक्सेन, यानी यहाँ पर सिक्स मेंबर चेन की फॉर्म हो रही है और ये है फोर मेंबर चेन। अब यहाँ पर क्या है, जो आ, ये Cl है वो सेकंड पोजीशन पर लगा हुआ है। तो मैंने एक रिएक्शन बताई थी जिसको बोलते हैं वुर्ट्ज रिएक्शन, यानी कि जब हम एल्केन की बात करते हैं, हेलो एल्केन की, तो हेलो एल्केन की रिएक्शन जब कराते हैं sodium in the presence of dry ether के साथ में, तो क्या फॉर्म होता है, ये प्रोडक्ट फॉर्म होता है, यानी कि सोडियम की टू एन ए ले लेंगे और विद ड्राई ईथर करा रहे हैं ये reaction in the presence of this, तो क्या बन रहा है, इस रिएक्शन को बोलते हैं वुर्ट्ज रिएक्शन। यानी कौन सी रिएक्शन हो गई, वुर्ट्ज रिएक्शन, जिसमें जो हेलो एल्केन है तो उसका जो एल्केन वाला पार्ट है, यानी ये वाला पार्ट, तो जहाँ से हेलोजन निकलेगा, यानी यहाँ से इस वाली पोजीशन पर दूसरा वाला जो जहाँ से हेलोजन निकलेगा वो वाला पार्ट आकर जुड़ जाएगा। जैसे मान लो इसके हमने दो मॉलिक्यूल ले लिए, एक ये हो गया C H three, C H two, C H, यहाँ पर सी एल आ गया और यहाँ पर हो गया सी एच थ्री। अब यहाँ पर क्या होगा, जो ये सी एल है, ये दोनों सी एल क्या minus two N A C L की फॉर्म में बाहर निकल जाएँगे और ये जो सी है और ये वाला जो सी है ये आपस में अटैच हो जाएगा। तो इसी तरह से ये अटैच हुआ है, यानी कि ये सी एल दोनों बाहर निकल गए एन ए के साथ में, और ये वाला जो कार्बन है यानी ये वाला जो सी एच है और इस वाले का ये वाला जो कार्बन है यानी कि ये वाला सी एच, ये आपस में अटैच हो गए हैं और इस तरह से ये इस स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन हो गई जिसको बोलते हैं three four di methyl hexane. I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमें बनाना है टू मिथाइल वन प्रोपीन, यानी ये है वन प्रोपीन से two chloro two methyl propane, यानी इसमें जो ये वाली पोजीशन है इस वाली पोजीशन पर क्या आकर लग गया है, यहाँ पर Cl आकर लग गया है। तो ये बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, आपको पता है कि HCl के साथ में मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन हो जाएगा, यहाँ पर मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन। तो ये क्या होगा, मोर सब्सटीट्यूटेड साइड पे आकर क्या लग जाएगा, Cl लग जाएगा, और जो लेसर सब्सटीट्यूटेड साइड है वहाँ पर आकर ये हाइड्रोजन अटैच हो जाएगा। तो किसकी फॉर्मेशन होगी, इसकी two chloro two methyl propane की फॉर्मेशन हो जाएगी। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, इसमें क्या दिया हुआ है, इथाइल क्लोराइड से हमें बनाना है प्रोपेनोइक एसिड। अब यानी यहाँ पर Cl ऑलरेडी दिया हुआ है इस रिएक्शन में, हमें अगर अल्कोहल दिया हुआ होता तो हमें अल्कोहल से पहले अल्काइल हैलाइड बनाना होता, पर अल्काइल हैलाइड यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हम यहाँ पर क्या करा देंगे, सब्सटीट्यूशन करा देंगे। किसके साथ में, KCN in the presence of aqueous ethanol. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सब्सटीट्यूशन। सब्सटीट्यूशन में यहाँ पर क्या आ जाएगा, Cl की जगह पर CN आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो प्रोडक्ट है उसमें एक कार्बन ज्यादा है रिएक्टेंट से। तो वो कार्बन कैसे आएगा, जब हमने यहाँ पर CN लगा दिया सब्सटीट्यूशन रिएक्शन से। अब क्या करेंगे, अब सिंपली इसका हाइड्रोलाइसिस करा देंगे। हाइड्रोलाइसिस करा देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, COOH आ जाएगा, यानी H plus और H2O की प्रेजेंस में हम क्या करा रहे हैं, हाइड्रोलाइसिस, और यहाँ पर क्या बन जा रहा है, प्रोपेनोइक एसिड की फॉर्मेशन हो जा रही है। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, यहाँ पर हमें बनाना है ब्यूट वन ईन से एन ब्यूटाइल आयोडाइड, ठीक है, यानी कि ब्यूट वन ईन है यहाँ पर ये। अब इसका क्या करेंगे, अब हमें क्योंकि ये भी ब्यूटेन का ही है और ये भी, तो पहले हम इसकी रिएक्शन करा देंगे किसके साथ में, एच, एच बी आर के साथ कराएँगे, हाँ, क्योंकि हम एल्काइल हैलाइड बनाएँगे, और फिर हम करा देंगे फिंकेलस्टीन रिएक्शन। तो एच बी आर के साथ में मान लो हमने रिएक्शन कराई इन द प्रेजेंस ऑफ, क्योंकि यहाँ पर सब्सटीट्यूशन हो रहा है तो बी आर बी यहाँ लगना चाहिए, वो लगेगा in the presence of peroxide, क्योंकि परऑक्साइड इफेक्ट लग जाएगा, तो सी एच टू और परऑक्साइड इफेक्ट केवल एच बी आर ही शो करता है, C H two C H three ये आ गया। अब यहाँ पर क्या करा दो, इसकी रिएक्शन करा दो आप, किसके साथ में, एन ए आई के साथ में, in the presence of dry ether, और ये रिएक्शन क्या कहलाती है, फिंकेलस्टीन रिएक्शन। इसको क्या बोलेंगे, Finkelstein reaction, teen reaction, okay. और इस किसकी फॉर्मेशन के लिए यूज होती है Finkelstein reaction, for the preparation of iodoalkane. तो इससे हमें क्या मिल गया, ब्रोमो एल्केन से हमें क्या फॉर्म हो गया, आइडो एल्केन की फॉर्मेशन होगी, जिसको बोलते हैं यहाँ पर क्या बोल सकते हो, N butyl iodide. I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अब नेक्स्ट पार्ट है टू क्लोरोप्रोपेन, इससे हमें बनाना है वन प्रोपेनॉल। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके रिएक्शन यानी कि टू पोजीशन पर लगा हुआ है क्लोरीन, तो पहले हम इसका करा देंगे इन द प्रेजेंस ऑफ, यानी क्लोरीन को हटा के एल्कीन की फॉर्मेशन कराएँगे, और वो किसकी प्रेजेंस में होता है, अल्कोहलिक KOH की प्रेजेंस में। अब जब इसकी रिएक्शन कराएँगे तो यहाँ से सी एल निकलेगा और यहाँ से एच, इससे या इस वाले कार्बन से, क्योंकि दोनों सिमिलर ही हैं तो हाइड्रोजन निकल जाएगा, यानी माइनस एच सी एल बाहर निकलेगा। इसको बोलते हैं डीहाइड्रोहेलोजनेशन, हाइड्रोहेलोजनेशन, क्योंकि हाइड्रोजन भी निकल रहा है और हेलोजन भी निकल रही है, तो हाइड्रो यानी कि हाइड्रोजन और हेलो यानी कि हेलोजन, तो ये हो गया डीहाइड्रोहेलोजनेशन। और यहाँ पर फॉर्म होगा C H two double bond C H और सी एच थ्री। अब क्या करेंगे, अब हम इसका करा देंगे, क्योंकि फर्स्ट पोजीशन पर हमें क्या लगाना है, पहले हेलोजन लगाना है, तो इसका कराएँगे हम एंटी मार्कोवनिकॉफ एडिशन, यानी कि एच बी आर परऑक्साइड की प्रेजेंस में, परऑक्साइड, ये हो गया एंटी मार्कोवनिकॉफ एडिशन। ओके, तो यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, सी एच टू, यहाँ पर लग जाएगा बी आर, यहाँ पर सी एच टू और यहाँ पर सी एच थ्री। अब इसका क्या करा देंगे, इसका करा देंगे एक्वस के ओ एच की प्रेजेंस में, यानी यहाँ पर क्या हो गया, सब्सटीट्यूशन हो गया, सब्सटीट्यूशन। ओके, तो ये क्या मिल जाएगा हमें, अल्कोहल, यानी कि प्रोपेनॉल की फॉर्मेशन हो जाएगी यहाँ पर। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर देखते हैं कि अल्कोहल से क्या बन रहा है, आइडोफॉर्म बन रहा है। तो ये कैसे बनेगा, तो हमें पता है यहाँ पर टू डिग्री अल्कोहल है, अगर हम इसको कीटोन में बदल दें, यानी कीटोन में सी आर ओ थ्री की प्रेजेंस में क्या करा दें, ऑक्सीडेशन करा दें, तो ये बन जाएगा एसीटोन। अब ये वाला जो ग्रुप लग गया है इसका क्या करा देते हैं, आइडोफॉर्म टेस्ट। आइडोफॉर्म यानी एन ए ओ आई की प्रेजेंस में, तो एन ए ओ आई की प्रेजेंस में जब इसका करा देंगे रिएक्शन, तो यहाँ पर मिल जाएगा C H three C O O N A plus C H I three, iodoform की फॉर्मेशन होगी। यानी ये बन रहा है सोडियम एसीटेट और क्या बन रहा है, आइडोफॉर्म। आई होप इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट, हमें बनाना है क्लोरोबेंजीन से पैरा नाइट्रोफिनोल। पैरा पोजीशन पर नाइट्रो है और ये फिनोल है, तो ये कैसे फॉर्म होगा, तो हमें यहाँ पर क्या कराना पड़ेगा, इसका पहले जो क्लोरोबेंजीन है इसका पहले हमें कराना पड़ेगा नाइट्रेशन। तो नाइट्रेशन जब हम कराएँगे क्लोरोबेंजीन का, जैसे ये लिया हमने क्लोरोबेंजीन, ये लिया हमने concentrated H two S O four and H N O three, तो यहाँ पर क्या आएगा, ये बन जाएगा orthochloro, orthonitro chlorobenzene and paranitro chlorobenzene. अब जो पैरानाइट्रोक्लोरोबेंजीन है उसकी रिएक्शन हम कराएँ किससे, NaOH की प्रेजेंस में, NaOH around 443 kelvin temperature and second ले रहे हैं कोई भी एसिड यानी HCl ले लिया मान लो हमने, तो ये जो है सब्सटीट्यूशन हो जाएगा एरोमेटिक, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा, और यहाँ पर तो ये फॉर्मेशन हो जाएगी पैरानाइट्रोफिनोल की। I hope इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। इसमें क्या हो रहा है, जो 2 ब्रोमोप्रोपेन है उससे हमें 1 ब्रोमोप्रोपेन बनाना है। तो ये रिएक्शन इस टाइप की हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या करेंगे, पहले इसका हम करा देंगे अल्कोहलिक KOH, यानी एलिमिनेशन हो जाएगा। यहाँ पर एलिमिनेशन में क्या निकलेगा, यहाँ से Br और एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, यानी माइनस एच बी आर यहाँ से बाहर निकल गया। तो क्या फॉर्म होगा, प्रोपीन की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब जो प्रोपीन है इसका फिर से क्या करा दें, इसका करा दें एंटी मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन, यानी peroxide effect, H B R in the presence of peroxide, यानी एंटी मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन हो गया यहाँ पर। तो ये किसकी फॉर्मेशन हो गई, इस वाले प्रोडक्ट की, यानी बी आर कहाँ पर लगेगा, यहाँ पर आकर लग जाएगा। I hope इसका आंसर भी क्लियर होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट पार्ट है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। हमें यहाँ पर क्या है, क्लोरोइथेन है और यहाँ पर क्या बन गया, ब्यूटेन, यानी 2 कार्बन से क्या बन गए, 4 कार्बन की एक चेन बन गई है। तो मैंने बताया था कि यहाँ पर जो सिमिलर Haloalkane की रिएक्शन जब कराते हैं सोडियम के साथ में in the presence of dry ether, तो उसका डबल नंबर ऑफ एल्केन की फॉर्मेशन हो जाती है, यानी कि किसकी फॉर्मेशन हो जाती है, एक, अ, एल-, एल्केन की फॉर्मेशन हो जाती है, उससे दुगने कार्बन की एक चेन फॉर्म हो जाती है। किसमें, इस रिएक्शन में, और इस रिएक्शन को बोलते हैं वुर्ट्ज रिएक्शन। वुर्ट्ज रिएक्शन इसमें क्या करेंगे, यानी कि C H two, C H two, C L है प्लस टू एन ए ले लिए हमने, और सी एच ये हो गया C L, C H two and C H three, यहाँ से ये सी एल एन ए के साथ में बाहर निकल गया, यानी minus two N A C L बाहर निकल जाता है रिएक्शन में, और क्या फॉर्म हो गया यहाँ पर, डबल नंबर हो गया एकदम, जो रिएक्टेंट थे उससे डबल नंबर प्रोडक्ट के फॉर्मेशन हो गई, यानी कि एल्केन के ही फॉर्मेशन हो जा रही है, किससे, Haloalkane से। अब ये वाली रिएक्शन देखते हैं, ये भी इसकी तरह ही है, इसको कहते हैं वुर्ट्ज जब एल्केन लेते हैं, हेलो एल्केन, और जब Haloarene लेते हैं तो वो रिएक्शन हो जाती है फिटिग रिएक्शन।
फिटिग रिएक्शन। इसमें भी सेम Na लेंगे and in the presence of dry ether. तो क्या हो रहा है यहाँ पर, यानी सबसे पहले हम करते क्या हैं, लेकिन इससे ये बनाने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा हमें, किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, हेलोजन वाले ग्रुप में। यानी इसमें कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, जब बेंजीन की रिएक्शन कराते हैं किसके साथ में, मान लो B R two and F E B R three, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, बी आर लग जाएगा। ये हो गया बी आर, देखती हूँ दिख रहा है यहाँ पर, नहीं नीचे आ गया है, यहाँ से थोड़ा रब कर देती हूँ ऊपर से, यहाँ पर इसको लिख लेते हैं ये कैसे फॉर्म हो रहा है, यहाँ पर लिख रही हूँ मैं कैसे फॉर्म हो रहा है। यानी ये आ गया बेंजीन, इसकी रिएक्शन करा दी B R two in the presence of F E B R three, तो यहाँ पर बन गया ब्रोमोबेंजीन। अब जो ब्रोमोबेंजीन है इसके दो मॉलिक्यूल लेंगे in the presence of sodium, ये भी वुर्ट्ज रिएक्शन की तरह ही है लेकिन इसमें Haloarene ले रहे हैं। तो इसकी रिएक्शन जब कराएँगे तो minus two N A B R बाहर निकल जाएगा और बाईफिनाइल रिंग की फॉर्मेशन हो जाएगी, या फिर डाईफिनाइल बोल सकते हैं। तो ये रिएक्शन क्या कहलाती है, फिटिग रिएक्शन कहलाती है जब Haloarene ले रहे हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। इसके नेक्स्ट पार्ट है, हमें टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड से क्या बनाना है, आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड बनाना है। इसके लिए क्या करेंगे, टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड क्या हो गया, ये टर्शरी ब्यूटाइल है, इसके यहाँ पर ब्रोमीन लगा हुआ है टर्शरी कार्बन से, ठीक है। और आइसोब्यूटाइल के लिए आइसो इस तरह की पोजीशन होती है, यानी कि C H three C H three और यहाँ पर सी एच लगा हुआ है, यहाँ पर लगा हुआ है इससे बी आर, तो ये हो गया आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड। ये फॉर्म करना है, यानी यहाँ पर आकर बी आर लग रहा है। बहुत ही सिंपल रिएक्शन है। कैसे, इसका पहले करा देंगे हम डीहाइड्रोहेलोजनेशन, यानी इसका हम क्या करा देंगे, डीहाइड्रोहेलोजनेशन, हाइड्रोहेलोजनेशन, यानी हाइड्रोजन भी निकल रहा है और बी आर भी निकल रहा है, ठीक है। किसकी प्रेजेंस में होगा, अल्कोहलिक के ओ एच की प्रेजेंस में होगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा, C H two double bond C, और यहाँ पर <coughs> चाहे इधर लगा लो डबल बॉन्ड, चाहे इधर लगा लो, <coughs> एक ही बात होगी। ये हो गया सी एच थ्री और ये हो गया सी एच थ्री, तो ये बन गया आइसोब्यूटीन। ओके, अब इसका क्या करा देंगे, in the presence of H, H B R in the presence of peroxide, यानी कि ये हो जाएगा एंटी मार्कोवनिकॉफ्स एडिशन।
ये कराते हैं तो यहाँ पर लगेगा बी आर अब यहाँ पर बी आर नहीं लगेगा बी आर कहाँ पर लगेगा? लेस सब्सटीट्यूटेड साइड में, यानी प्रोडक्ट कौन सा बन जाएगा? ये वाला प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, जिसको बोलते हैं क्या? आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड या फिर इसको क्या बोल सकते हैं? अगर नाम लिखें वन टू थ्री तो आईयूपीएसी नेम हो जाएगा one bromo two methyl one bromo two methyl और ये वन टू थ्री कार्बन की चेन है तो प्रोपेन। इसका आईयूपीएसी नेम हो गया one bromo two methyl propane. तो इस प्रोडक्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी किससे? इससे, यानी टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड से हमें क्या बनाना है? One bromo two methyl propane की फॉर्मेशन करनी है, या फिर बोल सकते हो आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड की फॉर्मेशन करनी है। आई होप इसका आंसर क्लियर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनिलीन से हमें बनाना है फिनाइल आइसोसाइनाइड। तो एनिलीन से फिनाइल आइसोसाइनाइड बनाने के लिए क्या करेंगे? ये वाला जो क्वेश्चन है ये वैसे कि हमारे Haloarenes से अलग है, लेकिन जब दिया हुआ है तो करना होगा। इसमें क्या है, इसकी रिएक्शन हम कराते हैं एनिलीन की किसकी प्रेजेंस में, in the presence of C H C L three, और क्या ले रहे हैं, के ओ एच ले रहे हैं। जब इसके साथ में हीट ले रहे हैं, हीट कर रहे हैं तो क्या होगा, ये फॉर्म हो जाएगा हमारे पास में फिनाइल आइसोसाइनाइड, जिसको बोलते हैं विद थ्री के सी एल बाहर निकलेंगे एंड थ्री एच टू इस रिएक्शन में बाहर निकल जाएगा। इसको बोलते हैं carbyl amine reaction, carbyl amine reaction. ये टेस्ट होता है प्राइमरी जो भी एमीन है, अमाइन है एरोमेटिक, उनके लिए ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, कार्बाइल आइसोसाइनाइड में कन्वर्ट हो जाता है, और इस टेस्ट को बोलते हैं carbyl amine test. I hope इन सारे क्वेश्चंस का जो आंसर है वो क्लियर होगा। आज के लिए यहीं पर ख़त्म करते हैं क्लास को, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.